नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का एक बात फिर से प्रशना भ्यास में मैं हूं कुमार बिने और आज के इस वीडियो में हम भारत की नदियों से संबंधित दस प्रशनों को डिसकस करेंगे पिछले दो वीडियो में भी हमने भारत की नदियों से सम्मंधित प्रशनों को ही डिसकस किया था और आज के इस वीडियो में भी हम भारत की नदियों से सम्मंधित प्रशनों को ही डिसकस करेंगे पिछले वीडियो में एक गलती हो गई थी उसके बारे में आपको बताना चाहूंगा उसमें एक प्रस्ण था जिसमें आपको बताना था अंतर राष्टी नदी के बारे में तो उसमें मैंने केवल आपको ब्रह्मपुत्र के बारे में बताया था लेकिन ब्रम्हपुत्रा के अलावा, सिंधु नदी, गंगा नदी, ये नदियां भी भारत की ऐसी नदियां है, जो की अंतर राश्टिय नदियां है तो इसलिए आप लोग उस प्रस्ट को करेक्ट कर लिजेगा तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए हम वीडियो की सुरुआत करते हैं वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो लाइक जरूर करिए आपके लाइक से हमें पता चलता है कि आपको वीडियो कितनी पसंद आ रही है तो आज का हमारा सबसे पहला सवाल है कावेरी नदी का उद्गम है अब कावेरी नदी के बारे में आपको इतना तो पता होगा कि यह हमारी एक दच्छिन भारत के नदी है तो सबसे पहले देखिए यह हमारे भारत का मैप हो गया प्राय दीपिय भारत का यहां पर हमारा है करनाटक और नीचे है केरल छोटा सा और यहां पर हमारा है तमिल लाडू तो जो हमारा करनाटक है करनाटक में पस्सिमी घाट की पहाणियों के पास में एक छोटा सा ताल है जिसे हम लोग ताल कावेरी कहते हैं और वहीं से हमारी का उद्गम होता है तो ध्यान रखिएगा कि कावेरी नदी का उद्गम पस्चमी घाट के पास कर्णाटक में ताल कावेरी के पास से होता है तो यहाँ पर इस प्रश्ण में हमारा जो उत्तर होगा वह option b सही होगा यानि कि कावेरी नदी का उद्गम ब्रह्म गिरी की पहाणियों से होता है अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ अगला सवाल है कि कावेरी नदी कौन से राजियों से होकर गुजरती है option है आपके सामने गुजरात, मध्य प्रदेश, तमिल नाडू तो ये तो आप आसानी से हटा देंगे उसके बाद में अगला है करनाटक, केरल, तमिल नाडू तो इस पे आप रूप सकते हैं फिर हमारा C है करनाटक, केरल, आंद्प्रदेश और D हमारा है मध्य प्रदेश, महाराष्ट, तमिल नाडू तो यहाँ पर जो हमारा पहला option है A और option D है इन दोनों को आप आसानी से eliminate कर सकते हैं क्योंकि मध्य प्रदेश, महाराष्ट कहा है और तमिल नाडू कहा है तो यहाँ पर हमारी कावेरी नदी नहीं बैते है तो अभी मैंने आपको बताया कि यह हमारा हुआ भारत यहाँ पर है हमारा करनाटक, यहाँ पर हमारा केरल और तमिल नाडू और कुछ दिनों पहले कावेरी नदी के जल बिवाद पर सुप्रीम कोट का निर्ड़े आया था फरवरी में और इसके अनुसार कुछ दिशा निर्देश दिये गए थे हमारे केंदर सरकार को तो काफी ज्यादा चर्चा में भी है कावेरी नदी और कावेरी नदी जल का जो विवाद है वह तो काफी समय से चर्चा में है तो इसलिए यहाँ आपके लिए काफी महत्पूर हो जाता है कि कावेरी नदी से संबंधे जितने भी तथ हैं उन सारे तथ्यों को आप याद रखें तो यहाँ पर आपसे पूंचा जा रहा है कि कावेरी नदी कौन से राज्यों से होकर गुजरती है तो ध्यान लखेगा कि कावेरी नदी जो हमारी है वह करनाटक, केरल और तमिलनाडू से होकर के गुजरती है तमिलनाडू में पुड़ुचेरी के दो डिष्टिक हैं छोटे छोटे तो वहाँ से भी इसका पानी होकर के गुजरता है तो इसलिए अगर आपसे थोड़ा सा और डिटेल में पूछा जाए तो आप कह सकते हैं कि जो हमारी कावेरी नदी है वह करनाटक, केरल, तमिलनाडू और पुड़ुचेरी से होकर गुजरती है यानि कि ऑप्शन भी हमारा यहाँ पर बिल्कुल सही होगा अगला सवाल है निम लिखित नदियों में से किसको दच्छन की गंगा कहा जाता है अब यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा दो टर्म आपको सुनने को मिलेंगे एक तो हमारी है दच्छन की गंगा और एक हमारी है ब्रिद गंगा तो जो हमारी कावेरी नदी है इसको हम लोग कहते हैं दच्छन की गंगा लेकिन गोदावरी नदी को हम लोग ब्रिद गंगा कहते हैं तो इसलिए आप लोग कभी कन्फ्यूज मत होईएगा इन दोनों टर्म को लेकर के कि व्रिध गंगा कहा जाता है हमारी गोधावरी नदी को और दच्छन की गंगा हमारी कहा जाता है कावेरी नदी को तो इस प्रश्衣 में हमारा जो option A होगा वह सही होगा चलते हैं अगले सवाल के तरफ अगला सवाल है कि हाल ही में किन नदियों को जोड़ने का कारी किया जा रहा है तो ध्यान रखियेगा कि हमारी जो यमुना के सहायग नदिया है केन और बेतवा जो की जाकर के बाद में यमुना गंगा में मिलती है तो गंगा के सहायग नदियों में भी Αप इनको count कर सकते हैं तो इन दोनों को जोड़ने का काम किया जा रहा है केन और बेतवा को मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा तो option C, केन और बेतवा आपका यहाँ पर सही उत्तर होगा अगला प्रशन है कि निमलखित भारतियों नदियों में से कौन सी नदी एस्चुरी बनाती है पिछले वीडियो में भी हम लोगों ने थोड़ा सा डिसकस किया था यानि कि बंगाल की खाड़ी में जा करके अपना जल गिराती है उन सारी नदियों के द्वारा डेल्टा बनाया जाता है चाहे हम गंगा की बात करे, ब्रमपुत्र की बात करे, महानदी की बात करे, गोदावरी की बात करे कृषना की बात करे, कावेरी की बात करे तो ये जितनी भी हमारी सारी नदिया है, इनके द्वारा मुख्य रूप से डेल्टा बनाया जाता है लेकिन अगर हम बात करते हैं जो हमारी पस्ची में बहने वाली नदिया है चाहे नर्मदा हो गई, तापती या तापी हो गई, ये सारी नदिया एस्चुरी बनाती है तो यहां पर आप देख सकते हैं कि आपस्ची हमारा तापती है इसलिए यहां हमारा सही होगा, तापती नदि के द्वारा एस्चुरी का निर्मान किया जाता है अब मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूंगा कि तापती नदी को तापी नदी भी कहते हैं ध्यान खिएगा कि तापती नदी को हम तापी नदी भी कहते हैं और इसका ओरीजिन मध्यपरदेश से होता है अगला प्रिशन है कि निम लिखी नदियों में से किस नदी का जल ग्रहण छेत्र सरवाधिक है अब यहाँ पर आपको सबसे पहले यह जानना आवस्यक है कि किसी नदी का जल ग्रहण छेत्र होता क्या है कोई नदी अगर बहुत जादा लंबी है तो इससे यह असपश्ट नहीं होता है कि उस नदी का जल ग्रहण छेत्र भी बहुत जादा है यहाँ ध्यान रखिएगा कि नदी की लंबाई से या बिल्कुल नहीं आप कह सकते हैं कि कि किसी नदी का जल ग्रहण छेत्र जो है वह जादा है या कम है जल ग्रहण छेतर के बारे में अगर हम बात करें तो आपने देखा होगा कि जब हमारी कोई मेन मुख्य नदी बह रही होती है तो बहुत सारी नदीयां आ करके इसमें मिल जाती है इस तरीके से बहुत सारी चोटी चोटी नदीयां आ करके इन नदियों से मिल जाती है इस मुख्य नदी का जल ग्रहण छेत्र कहते हैं तो आपको असपश्ट हुआ होगा कि जल ग्रहण छेत्र क्या होता है किसी नदी का तो यहाँ पर आपसे नदी के जल ग्रहण छेत्र के बारें पूछा जा रहा है कि किस नदी का जो जलगरहण छेतर है वा सरवाधिक है तो इस प्रश्ण में जो हमारी गोधावरी नदी है जिसे हम लोग बिद्ध गंगा भी कहते हैं उसका जलगरहण छेतर सरवाधिक है प्राइड E.P.E. भारत की सबसे लंबी नदी भी यही है और इसका जलगरहार छेतर भी सबसे ज़्यादा है तो option A हमारा यहाँ पर बिल्कुल सही होगा अगला प्रशन है कि प्राइड EPA भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है तो ध्यान दीजिएगा कि जो हमारा प्राइड EPA भारत है उसकी सबसे लंबी नदी गोदावरी ही है जैसा कि हमने अभी पहले डिसकस किया कि गोदावरी नदी का जलगरहार छेतर भी सबसे ज़्यादा है और इसकी लंबाई भी लगबग 1465 किलोमेटर के आसपास है तो गोदावरी नदी प्राइड EPA भारत की सबसे लंबी नदी है अब बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ अगला सवाल है कि कौन सी नदी उरिशा में अपना डेल्टा बनाती है तो अप्शन C हमारा होगा महा नदी महा नदी जो कि अमर कंटक की पहाणियों से निकलती है मैंने आपको पहले बताया था कि अमर कंटक के सिखर से यह निकलती है और इसके द्वारा उडीशा में डेल्टा का निर्मान किया जाता है यानि कि हमारा आप्संसी महा नदी बिल्कुल सही होगा अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरब अगला प्रश्न है कि जो नदी सेस अन्य से भिन्द है वह है अब यहाँ पर थोड़ा सा रिजिनिंग टाइब का सवाल आपका यह हो गया यहाँ पर आपको बताना है कि यह जो चारो नदिया दी गई है इन चारो नदियों में से एक नदी ऐसी है जो बाकी तीन से अलग है अब यहाँ पर आपको देखना होगा कि किस बेसिस पे आप किसी एक नदी को इसमें से इलिमरेट कर सकते हैं तीन अन्य नदियों से तो हम लोग सबसे पहले देखेंगे कि जो हमारी नदी है उसका जल किस सागर या महा सागर में जाकर गिराया जा रहा है अगर हम बात करते हैं नर्मदा नदी की तो यह जाकर के अपना जल गिराती है अरब सागर में बेयाब खंबात में सिंधु नदी भी हमारी कराची के पास जा करके अपना जल गिराती है अरब सागर में अगर हम बात करें तापती नदी की तो तापती नदी भी अपना जल गिराती है अरब सागर में लेकिन अगर हम महा नदी की बात करें तो यह बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिराती है तो यहां से आपको क्या सबस्ट हुआ कि जो हमारी सुरुवात की तीन नदीया है वह तो अपना जल अरब सागर में गिरा रही है लेकिन जो हमारी महा नदी है वह अपना जल बंगाल की खाड़ी में गिराती है इसलिए option B हमारा यहाँ पर बिल्कुल सही होगा महा नदी हमारी एक ऐसी नदी है इन चारों नदियों में जो अपना जल बंगाल की खाड़ी में गिराती है बागी तिनों नदियां अपना जल अरब सागर में गिराती है तो आज के इस वीडियो का आखरी प्रश्टन है कि सोन, नर्मदा और महा नदी निकलती है तो आप से पूशा जा रहा है यहाँ पर कि सोन, नर्मदा तथा महा नदी निकलती है यहां आपसे मैंने पहले भी कई बार डिसकस किया है और एक बार मैं आपको फिर बता दूँ कि जो हमारी अमरकंटक की पहाड़ी है यानि कि यह एक परबस सिखर है यहीं से हमारी तीन नदिया निकलती है पहली हमारी हो गई सोल नदी जो कि उत्तरपोद की दिसार में बहती ह और यह पटना के थोड़ा सा पहले गंगा नदी में जाकर के मिल जाती है उसके बाद में इसमें सिंदर्मदा नदी निकलती है जो कि अरब के सागर में जाकर के गिलती है और तीसरी हमारी है महानदी जो कि बंगाल की खाड़ी में जाकर के अपना जब गिराती है तो इस व से 10 प्रशनों को डिस्कस करेंगे तब तक के लिए नमस्कार जै हिंद जै भारत पढ़ेगा इंडिया तो बढ़ेगा इंडिया